महादेव मुर्मू का प्रश्न है आचार्य जी। इन्होंने जिन शब्दों में लिखा है, मैं वैसे ही शब्द पढ़ रहा हूँ। सर, आप इतना बोल बोल कर ज्ञान देते हैं, ज़रा जो नई पीढ़ी के लोग हैं उनको ज़िंदगी जी कर ज्ञान लेने दीजिए।
महादेव मुर्मू, आपको मिल गया जीकर ज्ञान? हम्म? आपको मिल गया है ज्ञान कि आप कह रहे हैं कि दूसरों को जी जी कर ज्ञान मिल जाएगा? हम्म? क्या जवाब तुम, कितनी बार बोल चुका हूँ, थकान से उठती है। देखो, ऐसे सभी सवालों के मूल में एक मान्यता होती है, एजम्पशन, जो कि बहुत झूठा और बहुत खतरनाक है। जानते हो क्या? वो ये कि जो इंसान पैदा हुआ है, जो बच्चा पैदा हुआ है, वो समझदारी कह लो, बोध, मुक्ति कर लेगा, खुद ही हासिल कर लेगा, आसान है, ये मान्यता होती है। और ये बहुत खतरनाक बात है, ये किसी को बोल मत देना अगर उसको तुम जरा भी चाहते हो या उसके शुभचिंतक हो। महादेव महाराज जो बात कह रहे हो समझ में आ रही है? वो कह रहे हैं कि आप काहे को थके जा रहे हैं ज्ञान दे दे करके, छोड़ दीजिए, सब लोग जा करके अपनी जिंदगी जिए, अनुभव लें और वो खुद ही समझ जाएँगे चीजों को। ऐसा तुमने कहाँ होता देखा महादेव? ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ऐसी प्रकृति की इच्छा ही नहीं है, ऐसे हम पैदा ही नहीं किए गए हैं। आप एक बहुत मूलभूत फंडामेंटल बात नहीं समझ रहे हो। इंसान का बच्चा समझदार होने के लिए नहीं पैदा होता। आप सोच रहे हो वो तो पैदा ही हुआ समझदार होने का, तो in the natural course of events, माने प्राकृतिक तरीके से वो धीरे धीरे समझ खुद ही हासिल कर लेगा। नहीं करेगा बाबा। तुम अपने बच्चे को महादेव जंगल में छोड़ के देख लो क्या हासिल करता है। बहुत सारे बाल हासिल करेगा बस। जाना उसको दस साल बाद मिलने के लिए जंगल में और देखना उसने कितनी भाषाएँ हासिल कर ली, कितना ज्ञान हासिल कर लिया, कितनी समझ हासिल कर ली।
उसके पास तुम्हें बहुत सारा क्या मिलेगा? बस बाल। इससे समझ जाओ कि प्रकृति ने हमें कैसा पैदा करा है। हम पैदा ही गड़बड़ होते हैं। इतनी बार बोल रहा हूँ, हमारे अहंकार कोई बात पसंद ही नहीं आती सुननी, क्योंकि अगर कोई इतना ही बोल दे कि तुमसे गलती हो गई तो हम मान सकते हैं कि एक बार की गलती हो गई, लेकिन असलियत यह है कि हम तो पैदा ही गलत होते हैं। आप समझदारी के लिए, होशियारी के लिए, शांति के लिए, मुक्ति के लिए पैदा नहीं हुए हो, आप प्रेम के लिए भी नहीं पैदा हुए हो। ये सब बातें बहुत मेहनत से अर्जित करनी पड़ती हैं, शांति, मुक्ति, समझदारी, प्रेम। वो एकदम चुभ जाती है ना मेरी बात जब मैं कहता हूं कि प्रेम भी सीखना पड़ता है। आदमी का बच्चा जंगल में छोड़ दोगे वो जीवन भर प्रेम नहीं जान पाएगा। हाँ, वो पेड़ पे चढ़ना सीख लेगा, फल फूल इधर उधर से तोड़ के खाना सीख लेगा, जानवरों को दौड़ाना सीख लेगा। ये भी हो सकता है कि छोटे जानवरों को मार के खाना शुरू कर दे, ये सब वो सीख लेगा। सेक्स की इच्छा भी उसमें अपने आप उगाएगी, उसके जैसी कोई मादा होगी उस मादा के पीछे भी दौड़ना सीख लेगा। और यह भी प्रकृति उसे स्वयं ही सिखा देगी कि अपनी ही प्रजाति की मादा के पीछे दौड़ना चाहिए। आदमी का बच्चा मुश्किल लगता है कि घोड़ी के पीछे दौड़ेगा, हम्म, या हिरणी के पीछे दौड़ेगा, नहीं होगा। ये बातें प्रकृति सिखा देगी, ये समझदारी तुम में आ जाएगी अपने आप। तुमने नहीं देखा होगा कि कुत्ता गधी पर चढ़ा हुआ है। कुत्ते को यह समझ कौन देता है कि कुतिया के ही पीछे जाना है? ये प्रकृति दे देती है। और वो चाहती है कि तुम समझ के इसी स्तर पर अटक कर रह जाओ। वो नहीं चाहती कि तुम स्वयं ही इस स्तर से ऊपर उठो भाई। हालाँकि किसी और दिन मैं ये भी कहूँगा कि प्रकृति ने तुम्हें वो सारे उपकरण और संसाधन दे रखे हैं जिसका इस्तेमाल करके तुम प्रकृति से ऊपर उठ सकते हो, मैं ये भी कहूँगा। लेकिन इस प्रश्न के संदर्भ में मैं यही कहूँगा कि हम ऐसे नहीं पैदा हुए हैं कि अपने आप ऊपर उठ जाएँगे। अटक के रह जाने की संभावना निन्यानवे दशमलव नौ नौ प्रतिशत है। हजारों लाखों में कोई एक बिरला पैदा होता है जो बहुत सारी सहायता पाने के बाद भी बाहर निकल पाता है या उठ पाता है। मैं नहीं कह रहा हूं अपने आप, अपने आप तो छोड़ दो, अपने आप तो एकदम छोड़ दो, तुम्हें जबरदस्त सहायता दी जाए, पचास जबरदस्त मनीषी मिलकर तुम पर काम करें, तो भी इस बात की एक प्रतिशत भी संभावना नहीं है कि तुम प्रकृति के चक्र से ऊपर उठ पाओगे, नहीं उठ पाओगे, क्योंकि हमारा निर्माण ही ऐसा नहीं हुआ है। आदमी को प्रकृति से ऊपर उठाने की कोशिश लगभग वैसी ही है जैसा होंडा एक्टिवा को रॉकेट बनाने की कोशिश। समझ में आ रही बात? अब एक्टिवा के नीचे तुम चार बूस्टर इंजन लगा भी दो तो भी क्या संभावना है कि उसमें एस्केप वेलोसिटी आ जाएगी, वो भी वर्टिकल? कैसे कैसे लाओगे बोलो? क्यों नहीं आएगी? क्योंकि उसका डिजाइन ही ऐसा नहीं है भाई। हमारा भी ये जो डिजाइन है ना, इसका इसका इसका, ये ऐसा नहीं है कि तुम्हें अपने आप ही होश आ जाएगा कि समझ आ जाएगी, नहीं आने का। हाँ, दुनियादारी के मसलों में तुम कुछ चतुराई हासिल कर सकते हो। आदमी के बच्चे को जंगल में छोड़ोगे और कुछ दिनों में चतुराई पूर्वक ही देख लेगा कि कौन से पेड़ पर ज्यादा फल आते हैं या नदी के किस तट पर पानी पीना ज्यादा सुरक्षित है या कौन सा फल ज्यादा रसीला, ये सब वो अपना चतुराई पूर्वक कुछ कुछ लगा लेगा। लेकिन इस दुनिया से आगे भी कुछ है और जीवन का लक्ष्य मुक्ति है, ये ख्याल ही नहीं आएगा उसको अपने आप। किसको आता है अपने आप बताओ? अरे भाई, दुनिया के अंदर जो चीजें हैं हमें उनका तो पूरा पूरा ख्याल आता नहीं, दुनिया के पार जाना ये ख्याल कहां से आ जाएगा? आता ही नहीं। और वही दुनिया का जीवन का सबसे जरूरी काम है जिसका हमको विचार आ ही नहीं सकता, आ ही नहीं सकता। समझ में आ रही है महादेव महाराज बात? अपने आप नहीं होने का, अपने आप तो छोड़ दो, पचास लोग मिल करके तुम पर मेहनत करें तो भी नहीं होने का। और तुम कह रहे हो अरे छोड़िए ना, ये तो बच्चे हैं, सबको अपनी अपनी मर्जी करने दीजिए, सीख लेंगे, जिंदगी के अनुभव सबको सिखा देते हैं। तुम सौ साल के नहीं, तुम छह सौ साल के हो जाओ, तुम्हें जीने के लिए छह हजार साल दिए जाएं जिंदगी के अनुभव से, तुम तब भी नहीं सीखोगे। और कोई सीखेगा तो मैं कह रहा हूं लाखों में कोई एक होगा जिसको छह हजार साल की उम्र दे दो तो भी वो वो बात सीख लेगा जो सीखने लायक है, नहीं तो नहीं सीख पाओगे। छह हजार साल जी के भी नहीं सीख पाओगे।
आचार्य जी, इन्होंने कुछ अभी लिख कर भेजा है सत्र के दौरान ही। माफ़ करिएगा, मैं उस इंटेंशन से नहीं बोल रहा था, पर आचार्य जी कुछ ऐसे भी तो गुरु होते हैं ना जो पूरा दिल से बताते हैं, उन्हें किताबों के पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे हमारे गुरु हैं, उनका ज्ञान सारा दिल से निकलता है।
देखो, जिन्हें बात समझ में आई थी, वो पागल तो नहीं थे ना कि जो बात उन्होंने समझी, उसको किसी किताब में लिखकर तुम्हारे लिए छोड़ गए? उन्हें बात समझ में आई माने वो लोग कैसे थे? कैसे लोग थे? समझदार। तो इस समझदारी की बात थी ना कि उन्होंने किताबें लिख के छोड़ी। अगर एक समझदार आदमी किताब लिख के छोड़ रहा है तो यानी किताब समझदारी की होगी। और दूसरों को उस किताब को पढ़ने के लिए ही तो वो किताब को छोड़ रहा है, या वो किताब उसने इसलिए लिखी है कोई उसे पढ़े नहीं। तो अगर तुम मान रहे हो कि वो आदमी समझदार था और उसने अपनी समझदारी में वो किताब तुम्हारे लिए छोड़ी है तो तुम्हें तकलीफ़ क्या हुई जा रही हो किताब पढ़ने में? गुरुजी के दिल की छोड़ो, वो जाने, कार्डियोलॉजिस्ट बताएगा उनका दिल। मैं किताब से पूछ रहा हूँ कि क्या दुश्मनी है, और फिर कह रहा हूँ, करोड़ों अरबों में कोई होता है जिसको कोई सहायता न मिले, फिर भी उसे जो अतीन्द्रिय सत्य है वो पकड़ में आ जाए, या पकड़ में आना तो छोड़ दो, एक झलक भी मिल जाए। तुम्हारे गुरुजी तुमको लगता है उस स्तर के हैं तो ठीक है, कोई बात नहीं, क्योंकि मैं इस संभावना को पूरी तरह से नकार भी नहीं सकता कि करोड़ों अरबों में कोई ऐसा हो भी सकता है जिसने कोई किताब ना पढ़ी हो, कोई सहारा ना लिया हो, किसी को सुना ना हो, उसके बाद भी उसके ज्ञान चक्षु खुले हुए हो। करोड़ों अरबों में ऐसा कोई निश्चित रूप से हो सकता है। तुम्हें लगता है तुम्हारे गुरुजी वैसे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन जो वैसा होता है फिर उसके सभी कर्म बोध की उसी ऊंचाई से निकलते हैं। तुम देख लेना कि तुम्हारे गुरुजी के क्या सारे कर्म उतनी ऊंचाई से निकल रहे हैं? समझ में आ रही बात? या सिर्फ उनका ज्ञान दिल से निकलता है, बाकी सारी चीजें कहीं और से निकलती हैं? और फिर इस संभावना को भी खारिज मत कर देना कि ग्रंथों ने जो कहा है उसको वास्तव में समझना और उस पर ईमानदारी से चलना बहुत मेहनत का, बहुत साधना का काम है। जबकि यह कह देना कि साहब हमें तो आँख बंद करके सत्य पता चल जाता है, बहुत आसान और बहुत आलस का काम है। कोई भी ऐसा होगा जो मेहनत नहीं करना चाहेगा, उसके लिए बहुत आसान रास्ता खुल गया है ना। क्या हम तो आँख बंद करते हैं, हमें सत्य पता चल जाता है। क्योंकि भीतर तो सबके पास कहानियाँ होती ही हैं।
स्कूल में ऐसा हुआ करता था, आपसे कोई सवाल पूछा गया, हम्म, ये आमतौर पर हिस्ट्री में या इंग्लिश हिंदी लिटरेचर के पेपर्स में होता था कि सवाल पूछा गया है, साहब किताब तो पढ़ के आए नहीं है, तो क्या करते थे? वो करते थे कि जो उन्होंने फिल्म देख रखी है या सीरियल दे रखा है या किस्सा देख रखा है, उसके आधार पर वो पूरा चार पांच पन्ने का उत्तर दे देते थे। और उनका भी जवाब यही होता था, हमें किताब से थोड़ी कुछ पता है, हमें तो सब यहां से पता है, यहां से पता तुम्हें भी यहां से नहीं है, तुमने भी इधर उधर सुन लिया है बस, और तुम इतने आलसी आदमी हो और इतने मक्कार आदमी हो कि किताब तुमसे पढ़ी जाती नहीं। और ऐसा भी नहीं कि किताब पूरी तरह छोड़ रखी है, दो चार बातें किताब से भी उठा ली ताकि परीक्षक को लगे कि जो बोल रहा है वो किताब से ही बोल रहा है, तो बीच बीच में वो भी डाल दी, पूरी तरह से किताब छोड़ी भी नहीं है। तो इस संभावना पर भी विचार करके देख लेना कि कहीं ऐसी बात तो नहीं है। किताबें छोटी चीज नहीं होती, और मैं सब किताबों की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ उन किताबों की बात कर रहा हूं जो अहम की बात करती हैं। वो किताबें बड़ी मुश्किल होती हैं, इसलिए नहीं कि उनमें कोई बहुत जटिल बात लिखी है, इसलिए क्योंकि उनको झेलना मुश्किल होता है। बात वहां जो लिखी है बहुत सीधी है, जटिल नहीं है। पढ़ोगे तो ऐसा नहीं है कि समझ में नहीं आएगी, तकलीफ तुम्हारी यही है कि पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगी, और समझ में आ गई तो भीतर कुछ टूट जाएगा और सुख सुविधाओं पे तगड़ी चोट पड़ेगी। मुझे कोई एक पर्चे में लिख के दे दे तुम बेईमान हो, इन तीन शब्दों में ऐसी कोई जटिलता नहीं थी कि मुझे समझ में नहीं आएगा, पर मैं इस पर्चे को पढ़ना चाहूंगा नहीं। बात समझ में आ रही है? अगर मुझे पहले से ही पता है मैं बेईमान हूं और सामने वाला कोई है जो मुझे मेरी सच्चाई एक पर्चे में लिख के दे रहा है, तो न तो वो पर्चा मैं खुद पढ़ना चाहूंगा और न ही मैं चाहूंगा उसे कोई और पढ़े। उन किताबों में कुछ भी ऐसा नहीं लिखा है कि अरे बड़ी बड़ी किताबें पढ़ी हैं, ऊंची ऊंची किताबें पढ़ी हैं, उसमें कोई बड़ी और ऊंची बात नहीं है, उसमें बस सरल सीधी और सच्ची बात है। इतनी सरल सीधी सच्ची बात है कि झेल नहीं पाओगे। तो फिर एक पारस्परिक साजिश करी जाती है कि ना हम पढ़ेंगे उस पर्चे को ना तुम पढ़ो, क्योंकि पढ़ लिया तो दोनों को पता चल जाएगा कि गुरु और चेला दोनों बेईमान हैं। इससे अच्छा है कि कोई फिल्मी कहानी अपना उड़ाते रहो, ऐसा है वैसा है फलाना ढिकाना।
जो ग्रंथ अहम की बात कर रहा हो, माने आपकी, आपके मन की, उसको पूरी गहराई और पूरे आदर के साथ पढ़ें। वही एक चीज है जो जानने लायक है, क्योंकि वही हम हैं और हम जैसे हैं उससे हम संतुष्ट नहीं हैं। संतुष्टि पानी है तो हम जैसे हैं उसको बदलना पड़ेगा, और उसके लिए वो जो ग्रंथ है, किताब है, वो उपयोगी होती है, उसका उपयोग कर लीजिए।